तो राजस्थान में 7 विधानसभा सीटों पर उपचुनावों की जंग जारी है। नतीजों से तो वैसे सरकार पर कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन कांग्रेस और उसके नेताओं के लिए रिजल्ट सियासी मायने में बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। sachin pilot, tikaram jully, भंवर जितेंद्र सिंह और गोविंद सिंह डोटासरा की इन उपचुनावों में प्रतिष्ठा दांव पर लगी है। नतीजों से इनका सियासी कद भी तय होगा। कैसे, जानने के लिए देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
राजस्थान में 7 सीटों पर विधानसभा उपचुनाव का घमासान जारी है। भाजपा, कांग्रेस सहित अन्य दलों ने चुनाव में पूरी ताकत झोंक रखी है। कांग्रेस ने अपनी 4 मौजूदा सीटों को वापस जीतने के लिए पूरा जोर लगा रखा है, लेकिन इस उपचुनाव का परिणाम कांग्रेस के कई नेताओं का सियासी वजूद भी तय करेगा। झुंझुनू, देवली-उनियारा, दौसा सीटों के परिणाम सीधे sachin pilot की प्रतिष्ठा से जुड़े हैं। मौजूदा सांसद और पायलट की सिफारिश पर ही इन तीनों पर प्रत्याशी तय किए गए हैं। रामगढ़ सीट का परिणाम tikaram jully और भंवर जितेंद्र सिंह के सियासी वजूद को तय करेगा। पीसीसी चीफ होने के नाते सभी सीटों के परिणाम सीधे govind dotasra के सियासी करियर को प्रभावित करेंगे। हारे या फिर जीते, दोनों स्थितियों में डोटासरा के खाते में क्रेडिट जाएगा। वहीं खींवसर सीट का परिणाम डोटासरा की प्रतिष्ठा से जुड़ गया है। आरएलपी के साथ गठबंधन नहीं करने से लेकर उम्मीदवार चयन तक जैसे फैसले डोटासरा ने ही किए थे। वहीं बात ashok gehlot की करें तो गहलोत ने इस बार टिकट वितरण में कोई खास रुचि नहीं दिखाई। ऐसे में गहलोत इस बार प्रचार करने के रोल में ही ज्यादा नजर आएंगे। दीपावली के बाद ये सब नेता फील्ड में उतरेंगे और प्रभावी तरीके से प्रचार में जुटेंगे। अब 23 नवंबर के नतीजों से ही तय होगा कि किस नेता का पलड़ा भारी रहेगा।
यह सच है कि 7 सीटों के परिणाम से सरकार की सेहत और उसके अंक गणित पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन कांग्रेस के 3 से 4 दिग्गज नेताओं के सियासी फ्यूचर की स्थिति जरूर इन नतीजों से साफ हो जाएगी। मसलन नतीजे ये बयां करेंगे कि 2028 के विधानसभा चुनाव से पहले कौन सा नेता मजबूत होगा और किसके हाथ में कमान हो सकती है। कैमरा पर्सन संजय के साथ मैं Dinesh Dangi, first India news, Jaipur.